गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet नंबर 23 आई है, इसे अच्छे से लेबल कर लीजिए, डेट डाल दीजिए, क्लास सब्जेक्ट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिख लीजिए। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं प्राणियों में पोषण। तो आज हम लोग क्या पढ़ेंगे, इसका जो टॉपिक है उस पर हम पढ़ेंगे स्वाद कलिकाएँ यानी कि जीभ। ठीक है, तो यहाँ लिखा है राहुल अपनी माँ द्वारा तैयार नाश्ता कर रहा था, यानी वो नाश्ता जो उसकी मम्मा ने उसके लिए बनाया था। अचानक उसके अचानक उसने करेले का एक टुकड़ा खा लिया और कड़वाहट के कारण चिल्ला पड़ा। क्या आप लोग को करेला पसंद है? मुझे तो बिल्कुल पसंद नहीं है, लेकिन हाँ जो मेरी मम्मा बनाती हैं वो बहुत टेस्टी होता है, वो मैं कभी कभार खा लेती हूँ, वरना मैं करेला नहीं खाती। आप लोग बताएंगे आप में से कौन-कौन करेला खाता है मुझे कमेंट्स करके। अच्छा, फ़िलहाल यहाँ हम बताते हैं राहुल खाना खा रहा था, नाश्ता कर रहा था, है ना, नाश्ता कर रहा था। उसके मुंह में अचानक से एक करेले का टुकड़ा आया, लेकिन वो कड़वा था इसलिए वो बहुत ज़ोर से चिल्लाया। क्या आपने कभी ऐसा अनुभव किया है? मैंने ऐसा नहीं किया क्योंकि मैं पहले ही पता कर लेती हूँ कि खाने में क्या है, और अगर करेला वगैरह कुछ होता है ना तो मैं चुपचाप से जैम पराठा या कुछ और खा लेती हूँ, दही रोटी खा लेती हूँ, है ना, तो मैं खाती नहीं हूँ वो चीज़। ठीक, तो अब यहाँ देखिए आगे क्या लिखा है, जीभ। जीभ एक मांसपेशी अंग है, यानी जीभ हमारी एक मसल होता है जो पीछे की ओर मुख ग्रहिका के अधतल से जुड़ी होती है, यानी ये हमारी पीछे की तरफ से जुड़ी हुई होती है लेकिन आगे की तरफ से ये जुड़ी नहीं होती है। ये अग्रभाग यानी सामने की ओर से स्वतंत्र होती है और किसी भी दिशा में मुड़ सकती है, है ना। आप सब जानते हैं अभी हम जो बोल रहे हैं वो ज़बान की मदद से बोल रहे हैं, है ना। तो आगे देखिए बताते हैं यहाँ पे जीभ के कार्य। जीभ के क्या कार्य है, बोलने के अलावा भी जीभ अन्य कार्य करता है। ये देखिए अभी साफ बात आ गई कि बोलने में तो हमारी मदद करता ही करता है, इसके अलावा भी जीभ के बहुत सारे कार्य हैं। यहाँ देखिए ये आपको एक जीभ का चित्र दिया गया है जिसमें बताते हैं कि अगर कोई कड़वी चीज़ होती है ये जीभ के इस वाले हिस्से में लगती है, खट्टी चीज़ यहाँ, नमकीन चीज़ यहाँ और मीठी चीज़ यहाँ। सेम इस तरह से खट्टी यहाँ, नमकीन यहाँ और मीठी यहाँ। ठीक है, देखिए लिखा है यह भोजन में राल को मिलाने का कार्य करती है तथा भोजन को निगलने में सहायता करती है। यानी जब हम खाना खा रहे होते हैं तो हम उसे चबाते हैं दांतों के द्वारा, है ना, तो जब हम उसे छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ते हैं तो उस वक्त सिर्फ हम चबा ही नहीं रहे होते, उसमें अपनी राल को भी मिला रहे होते हैं ताकि हमारा खाना अच्छे से डाइजेस्ट हो सके। तो ये काम कौन करता है, ये हमारी जीभ करती है। इस पर स्वाद कलिकाएँ होती हैं जो भोजन के विभिन्न स्वादों का पता लगाती हैं। जैसा कि यहाँ हमने अभी जाना, फ़िलहाल देखिए यहाँ आपको दिया गया है, कोई चीज़ मीठी है तो वो आगे लगेगी, कोई चीज़ खट्टी है तो वो इस साइड में लगेगी, नमकीन है तो वो भी यहाँ लगेगी और कोई कड़वा है तो वो पीछे लगेगा। ठीक है, अब देखिए यहाँ आपको क्वेश्चन लिखा है, अभ्यास के लिए प्रश्न, रिक्त स्थान को भरिए। जीभ एक मसाल तो क्या जगह डैश डैश है जो पीछे की ओर से डैश के अंदर तल से जुड़ी होती है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो देखिए आप इसका आंसर यहाँ से लिखेंगे, जीभ एक, तो यहाँ पे ये दोनों जो है ये फिलअप हो जाएंगे, है ना। अंग है जो कि पीछे की ओर से क्या होता है, जुड़ी हुई होती है और आगे से क्या होती है, खुली हुई होती है, है ना। तो आप इसे लिख सकते हैं आसानी से। यहाँ आपको अगला क्वेश्चन लिखा है, जीभ के उन क्षेत्रों का नाम लिखिए जहाँ मीठा कड़वा स्वाद का पता लगाया और पता लगता है। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर कि वो कौन-कौन सी जगहें हैं जहाँ पे मीठा और खट्टा लगता है। यहाँ से लिख सकते हैं कि भाई देखिए मीठा यानी स्वीट और बीटर यानी कि कड़वा, ठीक है। उसमें बेटा लिखा हुआ है ना नाम बताइए, तो नाम नहीं बताना है आपको, यही बताना है, ठीक है। इसका कोई स्पेशली नाम अभी आपको मेंशन नहीं किया गया है आपकी बुक में, ठीक है। तो आपको यही चित्र बनाना है, कर लेंगे आप। चलिए आगे पढ़ते हैं। अभी लास्ट क्वेश्चन जो लिखा है, कल्पना कीजिए हमारे मुख में जीभ नहीं होती, आप कैसा अनुभव करते? यदि ऐसा होता कि हमारे मुंह में जीभ नहीं होती, ठीक है, तो हम लोग कैसा अनुभव करते? देखिए सबसे बड़ी चीज़ तो ये है, गॉड ने जो चीज़ बनाई है उसका कुछ काम है और इसीलिए उसे बनाया गया है। अगर नहीं होती तो फिर वो सबके मुंह में नहीं होती है ना, तो फिर क्या होता कि उसका कोई इस तरह से काम ही नहीं होता। लेकिन अगर हम आज की चीज़ को नज़र में रखते हुए बात करें और अगर हमारे मुंह में जीभ नहीं होती तो हम लोग बोल नहीं पाते, हम खाना नहीं खा पाते, है ना। इसके अलावा हमें खट्टा मीठा नमकीन ये टेस्ट नहीं लगता। तो चलिए इस आंसर को लिख के देखती हूँ और फिर वीडियो को फिनिश करते हैं। देखिए आप इसका आंसर यहाँ से लिख सकते हैं, यदि हमारे मुख में जीभ नहीं होती है तो हमें बड़ा अजीब महसूस करते हैं और नंबर वन हम कुछ खा पी नहीं सकते, किसी का स्वाद नहीं चख पाते, नंबर टू हम बोल नहीं पाते और नंबर थ्री जो है वो खाने को सही तरह से खा नहीं पाते, है ना। तो ये तीनों आप पॉइंट लिख लेंगे। चलिए तो अच्छी worksheet को हम लोग यहीं खत्म करते हैं। अच्छी वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.